अगर आपके पास OnePlus Node 2T यह Node C2 है तो उसके अंदर आप Color ID Announcement को किस तरीके सेट कर सकते हो Color ID Announcement सेट करने के लिए आपको उससे पहले डालर पे किलिक कर लेना है 3 Node पे किलिक करने बाद आपको साइटिंग पे किलिक कर देना है लगा रखा होगा तब भी आपका headphone में भी call बज़ेगा और फोन में भी अगर आपको इस पर दूसरा उप्सन पर Select कर दो कि अगर आपने headphone लगा रखा है तो खाली आपका headphone पे show होगा क्या आपका call आ रहा है डिवाइस में आपका कोई भी शो नहीं होगा अगर आपको इसे never करना है तो never भी कर सकते हो इस तरीक के सब अपने फोन में announcement, caller ID को set कर सकते होगा अगर वीडियो चले तो वीडियो को like से subscribe करें मिलते हैं next वीडियो में जब तक के लिए भाई